सब अकाउंट्स कब तक होगा? बैंक अकाउंट, अरे बैंक अकाउंट तो सिलेबस का ही पार्ट नहीं है, बैंकिंग तो है ही नहीं गुनगुन, वो पुराने वाले सिलेबस में हुआ करता था, अब बैंकिंग नहीं रहा। चलिए, तो amalgamation था, amalgamation दो पार्ट में बटा हुआ था, एक बायर का बुक और एक सेलर का बुक। सेलर के बुक में क्या करना था, लेजर, और एक जर्नल अभी हमने नहीं किया, वो थोड़ी से टाइम के पार्ट है, आज ही कर लेंगे होगा तो। और बायर के बुक में क्या था सर, बायर के बुक में भी दो चीजें सबसे पहले तो निकालना था। बायर की बुक करने के लिए आपको क्या चाहिए था, परचेज कंसिडरेशन। परचेज कंसिडरेशन के अलग-अलग मेथड थे सर, जैसे कि नेट पेमेंट मेथड या फिर नेट एसेट्स मेथड। इसके बाद आपका क्या करना था, बायर की बुक का जर्नल, बायर के बुक का जर्नल करना था और बैलेंस शीट बनाना था। जर्नल को करने के भी हमारे दो तरीके हैं सर, एक नेचर ऑफ परचेज होता है और एक होता है नेचर ऑफ मर्जर, जिसको पूलिंग इंटरेस्ट भी कहा जाता है, पूलिंग इंटरेस्ट भी कहा जाता है। तो एग्जाम में कोई भी वर्ड यूज कर सकता है, नेचर ऑफ मर्जर या पूलिंग इंटरेस्ट। सर इन दोनों में फर्क क्या है, अभी दोनों का डिफरेंस देख लेंगे। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि what is the difference between the nature of purchase and nature of merger. तो थ्योरी अभी हम देख लेंगे इसका। मैं ओवरऑल बता देता हूं क्या है। नेचर ऑफ परचेज का मतलब है हम सामने वाली कंपनी को खरीद लेते हैं, उसके बाद उस कंपनी के साथ जो मन में आएगा हम करेंगे, कोई रोकने टोकने वाला नहीं है। नेचर ऑफ मर्जर का मतलब होता है हम सामने वाली को कंपनी को खरीदेंगे लेकिन हम कंपनी को बदल नहीं सकते, कंपनी जैसे पहले चल रहा था वैसे ही चलता रहेगा। मर्जर का मतलब होता है दो कंपनी मर गया, आ, मर्ज हो गया, <laughs> दो कंपनी मर्ज हो गया और उसके साथ साथ वो कंटिन्यू चलेगा। जैसे कि वोडाफोन और आइडिया मर्जर हुआ था इनका, वोडाफोन और आइडिया का मेगा मर्जर कहा गया था। तो देखो आइडिया बंद नहीं हुआ, आइडिया भी चल रहा है और वोडाफोन भी चल रहा है। और दूसरा कंडीशन होता है कि नेचर ऑफ परचेज के अंदर हम सामने वाली कंपनी के अंदर इक्विटी शेयर लें या ना लें, मर्जी है। मर्जर में 90% इक्विटी शेयर होल्डर ट्रांसफर होने जरूरी हो जाते हैं। तो एक बार डिफरेंस देख लेते हैं, नेचर ऑफ मर्जर और नेचर ऑफ परचेज में क्या डिफरेंस है। तो नेचर ऑफ परचेज के हमने जनरल एंट्री कर लिया है सर। कैसे करा था, सबसे पहले बायर के लिए बिजनेस परचेज, फिर क्या करा था सारे एसेट्स और लाइबिलिटी, उसके बाद क्या किया था हमने एसेट्स और लाइबिलिटी के बाद डिस्चार्ज, उसके बाद कुछ मिसलेनियस एंट्री था जैसे कि amalgamation एडजस्टमेंट की एंट्री या फिर डिबेंचर इशू करने की एंट्री या अनरियलाइज प्रॉफिट की एंट्री या फिर एक्सपेंस पेमेंट करने की एंट्री। तो ये एंट्री कुछ हमारे उसके अंदर था जिसको हमने देख लिया था। आज हम नेचर ऑफ मर्जर की भी बात करेंगे और इसके अंदर भी देख लेंगे। तो चलिए आइए साहब, नेचर ऑफ मर्जर के कुछ डिफरेंस है, इस डिफरेंस को हम बारीकी से समझ लेते हैं तो आपको क्लियर हो जाएगा।
सबसे पहले pooling assets and liability. Pooling का मतलब क्या होता है सर? पूलिंग का मतलब होता है एक तरीके से ब्रिज बनाना, पूल करना, मतलब कि एक साथ सबको मर्ज करते जाएंगे। पहला क्या कहता है, ये जो डिफरेंस है वो नेचर ऑफ मर्जर का है और ये नेचर ऑफ परचेज। कहता है all assets liability vendor company transfer to resulting company. Sir resulting company कौन सी होती है? जो कंपनी बंद हो रहा होता है, ट्रांसफरी कंपनी को हम रिजल्टिंग कंपनी भी कहते हैं, इस बात का ध्यान रखिएगा। जैसे मैं वेंडर कंपनी को क्या कहेंगे, रिजल्टिंग कंपनी। तो बोला जाता है कि जितने भी सामने वाली कंपनी के जो बिकने वाली सारे एसेट्स लो, सारे लाइबिलिटी, लेकिन नेचर ऑफ परचेज में बोलता है मुझे ये एसेट्स पसंद नहीं आ रहा, मैं नहीं लूंगा। सुना होगा कि एक्सेप्ट कैश, एक्सेप्ट बिल्डिंग, लेकिन नेचर ऑफ मर्जर में ये नहीं बोल सकता, आपको सारे एसेट्स और सारे लाइबिलिटी लेने ही होंगे। देखिए क्या कहता है, there is no genuine pooling assets and liability, only the assets and liability taken over the purchaser company are transfer. जो वो देगा या जो हम लेना चाहेंगे वही होगा। पहला डिफरेंस समझ में आया कि नेचर ऑफ मर्जर में एक भी एसेट्स नहीं छूटना चाहिए और एक भी लाइबिलिटी नहीं छूटना चाहिए। दूसरा, equity share holder, share holder 90% face value of equity share become share holder of purchasing. मतलब सर जैसे कि मान लेते हैं ए लिमिटेड है और एक बी लिमिटेड है, अगर बी लिमिटेड सेलर कंपनी है तो इसके शेयर ए लिमिटेड ना, इसके जितने भी मान लेते हैं इसके 1 लाख शेयर थे, तो बदले में ये कम से कम जो 1 लाख शेयर होल्डर है इसमें से 90% इस वाली कंपनी में शिफ्ट हो जाएंगे, that is 90,000 share. 10% share वगैरह को हम बोलेंगे भैया तू कैश ले ले, कुछ भी कर ले। 90% कहां ट्रांसफर हो जाएगा यहां, जबकि उसमें ऐसा नहीं है। Share holder of vendor company transfer company may not be become share holder purchasing company. जैसे कि मान लो एक कंपनी है, बोलता है मैं बेच के बंद करना चाहता हूं बिजनेस, बंद करके हम चले जाएंगे, तो कोई शेयर होल्डर सिमिलर नहीं होगा। शेयर होल्डर सिमिलर का मतलब समझ रहे हो, जो मालिक पहले था और ये, तो मर्जर करने का एक ही होता है कि हम कंपटीशन देना चाहते हैं सामने वाले को, हम भी मालिक बने रहेंगे, तुम भी मालिक बने रहो, सेम कंटिन्यू बिजनेस करेंगे, और सामने वाले के जो कंपटीशन में हम पीछे चले गए, जैसे कि वोडाफोन और आइडिया कंपटीशन में पीछे जा रहा था रिलायंस और आपका एयरटेल से, तो ये दोनों आपस में मर्ज हो गए। अगर एयरटेल को भी ऐसा महसूस होने लग गया कि भाई जियो कंपनी को हम कंपीट नहीं कर पा रहे, तो एयरटेल भी मर्ज होकर एक बड़ी कंपनी बनाएगा और तीनों मिलके जियो के ऊपर हमला करेंगे, जिससे कि जियो कंपनी रहे ना रहे वो अलग बात होगा। तो इसका टारगेट होता है <laughs> हमला करने का मतलब इन द सेंस क्या, हम एग्रेसिव एडवर्टीजमेंट, एग्रेसिव प्लान, ये सारी चीजें लेके आएंगे, ठीक है ना। Business, the business of vendor, यानी जो कंपनी बिक रहा है उस बिजनेस का company carried out by the purchasing company, मतलब उसके बिजनेस को बर्बाद नहीं करना, वो कंपनी सेम चलाना है। यहाँ पे the business of vendor transfer company need not to be carry for, मतलब जरूरी नहीं है कि सामने वाले बिजनेस को चलाना है। एक मान लेते हैं एक पर्सन है और उसको खुंदक में उसने सामने वाली कंपनी को खरीद लिया और बोला अब तेरी कंपनी का नामो निशान मिटा देंगे, तो भाई वो कौन सा कहलाएगा, नेचर ऑफ परचेज होगा। नेचर ऑफ मर्जर तो हो ही नहीं सकता, अगर उसका नामो निशान मिटाए मिटा ही नहीं सकता क्योंकि सेम बिजनेस उसको कैरी करके चलना पड़ेगा। अब इसके बाद purchase consideration, the entire purchase consideration due equity share holder discharge only by issue of equity. जितने भी भाई तुम्हारे परचेज कंसिडरेशन है सबको मैं इक्विटी दे दूंगा, प्रेफरेंस दे दूंगा और कैश भी दे सकता हूं। कहने का मतलब वैसे एंटायर इक्विटी बोला हुआ है तो मैक्सिमम इक्विटी शेयर होल्डर को इक्विटी ही दिया जाएगा। कहा गया कि purchase consideration to the equity share holder, जो इक्विटी शेयर होल्डर को दिया जाएगा वो इक्विटी शेयर होल्डर के फॉर्मेट में ही दिया जाएगा। जबकि यहां एंटायर परचेज कंसिडरेशन आपका नीड ही नहीं है कि आप इक्विटी शेयर दो, बदले में कैश दो और रफा दफा करो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आगे देखते हैं सर, आगे कहता है recording of assets and liability. Assets and liability taken over record their book value. हम बुक वैल्यू पे रिकॉर्ड करेंगे without any revaluation of assets and liability. भाई साहब जितने का एसेट्स था, अगर बिल्डिंग बोलता है क्वेश्चन में चिल्ला चिल्ला के बिल्डिंग की वैल्यू एक लाख से डेढ़ लाख हो गया, डेढ़ लाख को कुछ नहीं करना, हमें एक लाख रुपए ही रिकॉर्ड करना पड़ेगा। लेकिन नेचर ऑफ परचेज में ऐसा नहीं था, अगर डेढ़ लाख का था तो हम कौन सी वैल्यू ले लेते थे, डेढ़ लाख रुपए ले लेते थे। कहता है assets and liability taken may be record their value at the agreed value, मतलब जो रिवैल्यूड वैल्यू है उसके ऊपर दिखाया जाएगा। रिकॉर्ड ऑफ रिजर्व सबसे मेजर पार्ट यही है और इसी के लिए मैं आज ये क्वेश्चन करवाने वाला हूं। पहले नेचर ऑफ परचेस में क्या करते थे, सामने वाली कंपनी के इक्विटी शेयर को नहीं लेंगे, प्रेफरेंस शेयर को नहीं लेंगे, कोई रिजर्व एंड सरप्लस को नहीं लेंगे, मात्र एक रिजर्व एंड सरप्लस को लिया जाता था। कौन सा था, amalgamation एडजस्टमेंट वाला, जो कि स्टैच्यूटरी रिजर्व था या फिर एक्सपोर्ट रिजर्व था। अब नेचर ऑफ मर्जर में हम जितने भी रिजर्व एंड सरप्लस है सारा कैरी करेंगे, बस इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर को छोड़ देना है, जितने भी रिजर्व है। तो कहना है कि all reserve recorded their carrying book value including the statutory reserve, मतलब स्टैच्यूटरी रिजर्व तो पहले लिया ही जा रहा था, अब सारे रिजर्व को भी ले लिया जाएगा। ओनली स्टैच्यूटरी रिजर्व लिया जाएगा और बाकी को नहीं लिया जाएगा, अगले वाले पॉइंट में कहा गया है। जैसे आप पढ़ेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। सर अगले पॉइंट पे चलते हैं। सर दो पॉइंट छोटे छोटे से बताएं, क्लियरिटी हो गया होगा आपको कि क्या डिफरेंसेस है। Profit and loss statement, it's combined aggregate profit and loss statement purchasing, यानी जो इनका प्रॉफिट एंड लॉस होगा, इस सामने वाली कंपनी का प्रॉफिट और मेरी कंपनी का प्रॉफिट दोनों को जोड़ के बैलेंस शीट में दिखाएंगे, क्योंकि जब उसके सारे प्रॉफिट एंड लॉस हमारे में जुड़ेंगे तो जुड़ के आ जाएगा। लेकिन नेचर ऑफ परचेज में तो सामने वाले का प्रॉफिट एंड लॉस ही नहीं लेते थे, तो जोड़ने की बात कहां से आती, ठीक है। Difference between the net assets vendor company purchase consideration, कहता है डिफरेंस क्या होगा net assets of vendor company purchase, कहता है it is adjusted by reserve, यानी सर जब हम एसेट्स को दूसरी एंट्री याद करो, सारे एसेट्स और टू लाइबिलिटी, जो डिफरेंस आता था उसको ऊपर निकलता था गुडविल और नीचे निकलता था क्या हमारा कैपिटल रिजर्व। इसमें ऐसा नहीं होगा, इसके अंदर डेबिट निकले तब आप रिजर्व, और दूसरा ऑप्शन गुडविल से कर सकते हो, और क्रेडिट निकले तो हमेशा रिजर्व से ही करना है। तो हमेशा किससे करेंगे एडजस्टमेंट हमारा? रिजर्व से। इट एडजस्टमेंट देयर गुडविल से हो सकता है और मे बी हो सकता है हमारा किससे, कैपिटल रिजर्व से, डिपेंड ऑन सिचुएशन। तो मेजरली डिफरेंस ये है। डिफरेंस की बात करें, प्रैक्टिकल क्वेश्चन देखेंगे तो इसे याद, जैसे बच्चे कुछ बोल रहे हैं theory theory theory, sir theory कब कराओगे, तो थ्योरी इसी टाइप के थ्योरी आपके पूछे जाएंगे कि बताइए इसमें क्या डिफरेंस है। तो ये था हमारा टोटल एक टेंटेटिव आइडिया। अब इसके ऊपर एक सवाल देख लेंगे कि सर एक्चुअली अब मैं एक बार वन शॉट में अगर हम नेचर ऑफ मर्जर को समझे ना कि तो सबसे पहले उसके सारे एसेट्स हमारे एसेट्स बनेंगे, वो भी बुक वैल्यू पे। दूसरा पॉइंट, उसके रिजर्व एंड सरप्लस को भी हम लेने वाले हैं, दो मेन पॉइंट हो गया। तीसरा पॉइंट, उनके जो डिस्चार्ज होगा कंसिडरेशन वो किस फॉर्मेट में होगा, इक्विटी शेयर के फॉर्मेट में ही क्या हो जाएगा, उसको डिस्चार्ज हो जाएगा। समझ पा रहे हो बात आप? तो ये दो तीन खास बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। आपके टेन ईयर में मैंने ये सवाल छोड़ दिए थे, कुछ बच्चों ने मेरे से पूछा सर ये समझ में नहीं आ रहा कैसे होगा, तो अभी स्टार्ट करते हैं कि ये होगा कैसे और सवाल में कैसे पता चलेगा। आपको ज्यादा मेहनत नहीं करना, सवाल में लिखा होगा कि नेचर ऑफ मर्जर का क्वेश्चन हिसाब से करिए आप, आपको दिमाग नहीं लगाना। लेकिन एमसीक्यू आ जाए, एक कंपनी था जिसका के मान लेते हैं एमसीक्यू की ट्रू फॉल्स आता है क्वेश्चन, अब आएगा भी ट्रू फॉल्स। मान लो मैंने कहा कि एक बायर कंपनी ने सेलर कंपनी का परचेज कंसिडरेशन 95% इक्विटी शेयर में डिस्चार्ज किया है और सेम इक्विटी शेयर होल्डर वहां ट्रांसफर हो गए। आप बताइए नेचर ऑफ परचेज है या फिर नेचर ऑफ मर्जर है, तो वहां पे आपको इस तरीके का पूछा जा सकता है। चलिए सवाल को एक तरफ चलते हैं। देखिए सर क्या सवाल कहता है, ये कहता है आप सभी के किताब में भी है ये, the following balance sheet of X limited on 31 March 2023। X limited का बैलेंस शीट है 31 मार्च 2023, यानी सर इक्विटी है, प्रेफरेंस है, जनरल रिजर्व है, एक्सपोर्ट रिजर्व है, इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व है। ध्यान दीजिए ये जो दोनों है ना रिजर्व, इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व और एक्सपोर्ट रिजर्व, ये दोनों हमारा स्टैच्यूटरी रिजर्व मतलब amalgamation एडजस्टमेंट से एडजस्टमेंट लगता अगर ये होता हमारा नेचर ऑफ परचेज, और इसमें भी उसी से जाएगा हमारा लास्ट में फाइनली। इसके बाद क्या है सर हमारा सरप्लस है, सरप्लस के बाद क्या है हमारा सर डिबेंचर है और क्रेडिटर और ये, और इधर की साइड सारा का सारा एसेट। ध्यान दीजिएगा कहता क्या है, एक्स टेक ओवर वाई, यानी सर ये एक्स कंपनी जो है ये बायर है, पहले ये हम लिख लेंगे ताकि हमारे माइंड में फिक्स रहे, और ये सेलर है।
यानी बिकाऊ कंपनी वाई लिमिटेड है, खरीदार कंपनी एक्स लिमिटेड है। कहता है ऑन 10 अप्रैल 2023 को the purchase consideration was discharge as follow. कहता है भैया हम परचेज कंसिडरेशन ऐसे डिस्चार्ज करेंगे, पहले परचेज कंसिडरेशन तो पता होना चाहिए। कहता है हम इशू कर देंगे उसे पैंतीस हजार शेयर दस रुपए का एक। कहता है उसे कर देंगे हम थर्टीन परसेंट प्रेफरेंस शेयर सौ रुपए का एच शेयर होल्डर वाई, मतलब जितने तुम्हारे पास पहले प्रेफरेंस शेयर था अब वो भी दे देंगे और हम तुम्हें पैंतीस हजार इक्विटी शेयर दे देंगे। चेक करिए, पहले इक्विटी शेयर देखा जाए तो कितना था, तीन लाख यानी तीस हजार। अब हम ज्यादा ही शेयर दे रहे हैं यानी सिमिलर शेयर ट्रांसफर हो रहा है वहां पे, तो उसी हिसाब से पता चल जाएगा। कहता है debenture holder Y limited will be convert into equal number of debenture holder. तो डिबेंचर होल्डर तो वैसे भी परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होता है, इस बात को मैंने पहले भी कहा हुआ है कि डिबेंचर होल्डर परचेज कंसिडरेशन का पार्ट नहीं होता, वो तो नॉर्मल लाइबिलिटी को आप लाइबिलिटी पेमेंट कर रहे हैं। Show the opening entry, opening balance sheet X limited का amalgamating in the nature of merger and also calculate purchase consideration. चलिए सबसे पहले हमें क्या करना होगा सर, हमें निकालना पड़ेगा point number one, that is calculate क्या करना होगा, परचेज कंसिडरेशन। चलिए सर परचेज कंसिडरेशन कैसे निकालेंगे, सबसे पहले बोला हम आपको इक्विटी शेयर देंगे। इक्विटी शेयर कितने बोले देंगे, पैंतीस हजार, और एक शेयर कितने का देंगे, दस रुपए, तो दैट इज साढ़े तीन लाख। आगे कहा कहता है कि जितने तुम्हारे पास प्रेफरेंस शेयर था तेरह परसेंट वाले देंगे, तो पहले भाई इसके पास कितने परसेंट वाला था, बारह परसेंट एक सत्तर, अब बस कुछ नहीं करना, तेरह परसेंट वाले देंगे, तो thirteen percent preference share capital, और आपका एक सत्तर यानी सौ रुपए का एक है, और अभी भी सौ रुपए का एक है, तो मतलब भाई पहले कितने थे, एक सत्तर की बात चल रही है, तो पहले सत्रह सौ थे, अब सौ वाले दे देंगे तो एक लाख सत्तर हजार, और तो कुछ देने लेने की बात नहीं चल रही, तो दैट इज परचेज कंसिडरेशन। कितने आ जाएंगे आपके, सात पांच बारह, चार लाख बीस हजार, यही आ रहा है, चेक कर लीजिए आप, कैलकुलेशन देखो, चेक कर लिया करो। पांच बीस है, पांच बीस, नीचे तेरह परसेंट कह रहा है, ऊपर बारह था, ठीक है, तेरह दे रहे हैं वो। अब पहली एंट्री क्या करेंगे सर, बायर की बुक्स की जनरल एंट्री डिमांड की गई है। नंबर वन, पहली एंट्री वही सेम बिजनेस परचेज वाली जो कि हमने सीखा है। क्या एंट्री होगा नंबर वन, Business purchase account debit to liquidator account, business purchase account debit to liquidator account. Sir being में कोई बदलाव नहीं है, कितने आ जाएंगे? 5 लाख। पहली एंट्री में किसी बच्चे को डाउट, पहली एंट्री में किसी बच्चे को डाउट, ठीक है, पहली एंट्री में डाउट। कुछ बच्चों का गलती से हैंड रेज हो जाता है। चलिए अगले पॉइंट की बात करते हैं। अब दूसरी एंट्री किसका होता है? सारा एसेट्स और सारा, यहीं पे नेचर ऑफ मर्जर का कमाल है और कहीं भी नहीं है। तो सारे एसेट्स को लिए जाएंगे एक एक करके, कुछ भी नहीं छोड़ना। तो सबसे पहले land and building account debit, इसके बाद plant and machinery account debit, इसके बाद furniture account debit, investment account debit, debtor account debit, bank account debit. सारे के सारे एसेट्स ले लिए गए और सारे एसेट्स का अमाउंट की एंट्री कर देते हैं। 1,55,000, 1,70,000, 35,000, 50,000। स्टॉक रह गया, हाँ आएगा आएगा आएगा। स्टॉक अकाउंट डेबिट। तो सर डेटर कितने का है? पहले डेटर आया था, नहीं पहले इन्वेस्टमेंट 50, डेटर कितने का है? 1,03,000, 52,000, और ये 90। अब बताइए 2 में जो जाएगा, 2 में हमें क्या क्या लेना है? मुद्दे की बात ये, ध्यान दीजिए। 2 में बताओ मैंने क्या सिखाया, मर्जर में क्या लेंगे? मैं मिटा देता हूं इसको, साफ कर देता हूं आपके लिए। 2 में क्या लेंगे मुझे बताते जाइएगा, 2 में क्या लेंगे। पहला मेरा सवाल, क्या इक्विटी को 2 में लिया जाएगा? नहीं लिया जाएगा। क्या प्रेफरेंस को लिया जाएगा? नहीं लिया जाएगा। क्या जनरल रिजर्व को लिया जाएगा? लिया जाएगा। क्या एक्सपोर्ट रिजर्व को लिया जाएगा? लिया जाएगा। तो ये कट लगा देते हैं जिसे नहीं लेना, ठीक है। अब हमेशा याद रखिएगा, क्योंकि डिफरेंस हमें जनरल रिजर्व से मैच करना है, तो ऑलवेज जनरल रिजर्व को पार्ट को छोड़ देना, क्योंकि जो भी बैलेंसिंग फिगर निकलेगा उसको किससे मैच कर देंगे हम? जनरल रिजर्व। तो जनरल रिजर्व वाला पार्ट छोड़ देना रिजर्व एंड सरप्लस से, बाकी सारा एज इट इज कैरी कर लेना आप। सबसे पहले हम क्या ले लेते हैं? एक्सपोर्ट रिजर्व।
एक्सपोर्ट रिजर्व कितने का है सर? एक्सपोर्ट रिजर्व बीस हजार रुपए, नहीं दस हजार। एक्सपोर्ट रिजर्व के बाद क्या बताइए सर? एक्सपोर्ट रिजर्व के बाद इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व कितने का है? पचास हजार। सारे रिजर्व आएंगे। उसके बाद क्या है सर? सरप्लस लिया जाएगा, छोड़ दें, लिया जाएगा, लेकिन नेचर ऑफ मर्जर में हम नहीं लिया करते थे, दैट इज पैंतीस हजार। आ जाइए आगे, डिबेंचर, सारे एसेट्स और लाइबिलिटी, तो डिबेंचर कितने का है? वो भी पैंतीस। क्रेडिटर, क्रेडिटर कितने का है? पंद्रह हजार, नहीं सरप्लस पचास का है। सरप्लस कितने का है? पचास हजार भाई साहब। तो फिर इन्वेस्टमेंट कितने का है? भाई आपने गलत बता दिया। एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट। जनरल रिजर्व पच्चीस, बीस है भाई साहब एक्सपोर्ट रिजर्व, ऊपर से ही गड़बड़ कर दिया। चलिए ये बीस हजार, इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस दस, सरप्लस, अब डिबेंचर पैंतीस और क्रेडिटर भी पैंतीस, अदर लाइबिलिटी कितने का? पंद्रह। और लास्ट में जो हमने निकाला है that is PC, purchase consideration, कितने का निकाला था? पांच लाख बीस हजार। अगर आप अब कैलकुलेशन बिठाएंगे थोड़ा बहुत तो कैलकुलेशन में आपको नजर आएगा यहाँ पे कि भाई साहब कहाँ डिफरेंस निकल रहा है। हो सकता है मे बी डेबिट में निकल रहा हो और हो सकता है मे बी कहाँ निकल रहा हो, क्रेडिट में। डेबिट में निकलेगा तब भी जनरल रिजर्व से करोगे, क्रेडिट में निकलेगा तब भी जनरल रिजर्व। कई बार डेबिट में हम गुडविल से कर सकते हैं, लेकिन प्रायोरिटी आप जनरल रिजर्व देना, ठीक है। चलिए सर अब डिफरेंस निकाल के करते हैं, टोटल कर लेते हैं, इसका क्या बन रहा है। एक लाख पचपन हजार, एक लाख सत्तर। इधर ध्यान दीजिए, आप बातें मत करिए साहब। इसका टोटल क्या बन रहा है? छह लाख साठ हजार। ऐसे इसका टोटल ले लेते हैं।
छह लाख पिचासी हजार। तो आप समझ सकते हैं कि क्रेडिट में ज्यादा है, डेबिट में कम है, तो कहां पे निकलेगा? डेबिट में। तो मैं डेबिट में लिख देता हूं जनरल रिजर्व के नाम से, थोड़ी अकाउंटिंग एडजस्ट कर देते हैं, जनरल रिजर्व, और ये दैट इज बैलेंसिंग फिगर है, और कितना आ गया हमारा? पिचासी माइनस साठ, पच्चीस हजार। हर बच्चे को क्लियर है? बस यहीं पे नेचर ऑफ मर्जर आपको रियलाइज होगा कि सर इसके अंदर कुछ हमने डिफरेंट किया है। बाकी भाई साहब पूरे सवाल के अंदर आपको लगेगा पहली एंट्री कहां से नेचर ऑफ मर्जर एक्सप्लेन करता है, सिंपल है, बस इसी एंट्री में लगेगा। अगली एंट्री इसको डिस्चार्ज करने का वो भी कॉमन ही होगा। तो चलिए अगली एंट्री इसको डिस्चार्ज कर देते हैं। अगली एंट्री डिस्चार्ज कैसे करेंगे? बिजनेस सॉरी लिक्विडेटर को करेंगे, लिक्विडेटर अकाउंट, बदले में क्या दिया हमने और क्या दिया, कितने थे? पांच लाख, इक्विटी तीन लाख और प्रेफरेंस शेयर एक लाख। कोई दिक्कत बताइए, कोई दिक्कत? इसमें बैलेंस शीट मजेदार बनेगा सर। वो लास्ट वाली एंट्री रिपीट कर दो, जो भी जनरल एंट्री के अंदर बैलेंसिंग फिगर निकले, इस वाली एंट्री के अंदर जो भी बैलेंसिंग फिगर निकले उसको जनरल रिजर्व से या ओनली रिजर्व से मैच करना है बस। तो ये बैलेंसिंग फिगर है जिसको मैंने पच्चीस हजार से मैच कर दिया, नेचर ऑफ मर्जर में यही रहेगा। चलिए सर अगले पॉइंट पे आ जाते हैं। अगले पॉइंट पे किस पे आ जाएं, किस पे आ जाएं, किस पे आ जाएं। अगला है हमारा amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट, वो एक्सपोर्ट रिजर्व वाला। हम क्या करते थे amalgamation एडजस्टमेंट, तो इसमें वो एंट्री करने की आवश्यकता नहीं है सर। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी हमने उस एडजस्टमेंट को लाइबिलिटी के अंदर कंसीडर कर लिया है, तो ऑलरेडी लाइबिलिटी में चले गया। पहले जो नेचर ऑफ परचेज होता था, शायद देखें कहीं मिल जाए मुझे सवाल तो मैं दिखा दूं आपको, ए ट्रिपल ए amalgamation वाला है कहीं? नहीं है इसमें, क्योंकि दूसरी शीट खोली मैंने, पहले तो देखा था। लो इसमें भी नहीं है। तो आपको पहले अगर याद हो ना, तो पहले इस टाइप के एंट्री में क्या करते थे हम, मेन एंट्री के अंदर इस एंट्री में नहीं किया करते थे, इस एंट्री में हम कोई भी रिजर्व लिखा ही नहीं करते थे। रिजर्व जो एक्सपोर्ट रिजर्व वाला था उसको अलग से कर देते थे, triple A amalgamation adjustment account debit to export reserve, और amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट को हम non current other non current assets में दिखा दिया करते थे, और एक्सपोर्ट रिजर्व को हम रिजर्व एंड सरप्लस में ऐड कर दिया करते थे। जबकि यहां पे तो सर आपने ले ही लिया यहां पे, तो आपको अब इसकी एक अलग से एंट्री करने की कोई आवश्यकता नहीं। मान लो मैं एक अलग से एंट्री करूंगा तो डबल नहीं हो जाएगा, ये तो खत्म हो जाएगा भाई साहब, डबल हो जाएगा, डबल एक्सपोर्ट रिजर्व चला जाएगा। एक और एंट्री बोलते हो सर करके दिखा दो, कर दो, क्या फर्क पड़ता है, तो मैं करूंगा amalgamation adjustment to export reserve. तो एक्सपोर्ट रिजर्व यहां भी है भाई साहब और वहां भी एक्सपोर्ट इन्वेस्टमेंट रिजर्व मान लो यहां भी है वहां भी है, तो दो दो क्रेडिट चले जाएंगे तो ज्यादा हो जाएगा, तो वो नहीं होगा। चलिए सर डिबेंचर को डिस्चार्ज करने की एंट्री करनी पड़ेगी सर। डिबेंचर को डिस्चार्ज कहता है कि भैया पुरानी कंपनी के डिबेंचर को सेम दे देंगे, तो हम लिख देंगे आपका 14 यानी old debenture to new debenture कर देंगे, simple old debenture to new debenture. देखो ये मैं रफली समझा रहा हूं, लेकिन मैं सही मायने में बोलूं ना तो जैसे किताब में लिखा होता है ना 14% डिबेंचर लिखा जाता है, 13% डिबेंचर लिखा जाता है, प्रॉपर आपको वो रूल फॉलो करना होगा। मैं ये रफली बता देता हूं आपको मेमोरी में रहे कि भैया ओल्ड डिबेंचर मतलब पुरानी कंपनी के डिबेंचर डेबिट खत्म हो गए और नई में मिल गए, ताकि बस याद रहे, बाकी लिखना है आपको वैसे ही है। तो सर कितने हो गए, कितने हो गए, कितने हो गए भाई साहब डिबेंचर, डिबेंचर, डिबेंचर पैंतीस हजार रुपए। चलिए पैंतीस हजार, कोई डाउट क्लियर है यहां तक? चलिए अब बैलेंस शीट बना लेते हैं फटाफट से और बैलेंस शीट में एंट्री कर देते हैं। और कुछ तो एंट्री करने लायक रहा नहीं, और कुछ तो एंट्री करने लायक रहा नहीं। सर एक बार डिफरेंस कैसे आया पच्चीस हजार रुपए का बता दीजिए। भाई साहब पच्चीस हजार जब हमने इसका टोटल किया ना तो ये बन रहा था, और जब इसका नीचे का टोटल किया ना तो ये बन रहा था, तो मैंने देखा कि डेबिट में फर्क आ रहा है, निकाल दिया डिफरेंस। चलिए बैलेंस शीट, चलिए आइए बैलेंस शीट। पहला आएगा हमारा, और मैंने हर एक बच्चे को बोला है जिन बच्चों ने बैलेंस शीट नहीं करा तो चैप्टर के अंदर फॉर्मेट का डाल दिया तो आपको देख लेना चाहिए, नहीं देखोगे तो फिर आपको इसमें थोड़ी दिक्कत हो सकती है। सबसे पहले क्या आता है शेयर होल्डर, इसके बाद ए पार्ट आता है शेयर कैपिटल, बी पार्ट आता है रिजर्व एंड सरप्लस, दूसरा आता है नॉन करंट लाइबिलिटी। सर तीसरा आता है हमारा करंट लाइबिलिटी। सर इसके अंदर क्या आता है, A part long term. Sir इसके अंदर बड़े सारे आते हैं, ट्रेड पेबल आपका बहुत सारी चीजें आती हैं जिसको हम देखेंगे। एसेट्स की बात कर लें तो पहला पार्ट है हमारा इसके अंदर नॉन करंट एसेट्स, और इसके अंदर ए पार्ट आ जाता है फिक्स एसेट्स, और बी पार्ट आ जाता है हमारा इनटेंजिबल एसेट्स। फिक्स एसेट्स नहीं, पीपी आता है। ए पार्ट के बाद अंदर पॉइंट आ जाता है। रोमन में one property plant and equipment. अब आएगा इंटेंजिबल। सेकंड आ जाएगा आपका करंट एसेट्स। इसके अंदर सबसे पहले ए पार्ट लिख लो आप इन्वेंट्री, इसके बाद B part trade receivable, C part cash and cash equivalent. Sir इसके नोट्स टू अकाउंट्स भी बनाने पड़ेंगे, मैं बनाता जाऊंगा और आप समझ जाइएगा। चलिए सबसे पहले शेयर होल्डर फंड। तो शेयर होल्डर फंड की बात करें तो हम इसमें से सामने वाले का शेयर तो नहीं लेंगे, अपनी कंपनी के शेयर्स और अपनी कंपनी के जनरल एंट्री वाली बात करेंगे। तो हमारी कंपनी का शेयर्स की बात करें पांच लाख, और हमने फ्रेश इशू साढ़े तीन लाख का किया था, याद होगा। नोट नंबर वन। तो इक्विटी शेयर कैपिटल पहले से ही हमारे पास है पांच लाख रुपए का, ये बायर के पास था, बी लिख देता हूं। और इक्विटी शेयर कैपिटल इशू कर दिए हमने साढ़े तीन लाख का, दैट इज आठ लाख पचास हजार। और हमने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल पहले से ही था सर, पहले से था दो बीस का, ये बायर में था, और प्रेफरेंस शेयर कैपिटल हमने इशू कर दिए एक सत्तर का, दैट इज नौ, तीन लाख नब्बे हजार। इस नोट का टोटल करो तीन नब्बे और आठ पचास, दैट इज बारह लाख चालीस हजार। नोट नंबर वन में चेक करिए और यहां लिख दिया बारह लाख चालीस हजार, ठीक है। नोट नंबर टू सबसे इंपॉर्टेंट नोट, इधर करते हैं note number two, reserve and surplus. क्या क्या है सर? जनरल रिजर्व है, जनरल रिजर्व के बाद क्या था हमारा? एक्सपोर्ट रिजर्व है, एक्सपोर्ट के बाद क्या था? इन्वेस्टमेंट अलाउंसेस रिजर्व है, और क्या है सर? सरप्लस है। पहले मैं बायर कंपनी का अगर ले लूं यहां पे, तो बताइए बायर कंपनी का क्या है? आप सभी के पास किताब है, टेन ईयर है, तो बताते जाइए। बायर कंपनी का पचास हजार, एक्सपोर्ट तीस हजार, बायर का ले रहे हैं हम, इन्वेस्टमेंट नहीं है, और सरप्लस सेवेंटी वन, सेवेंटी नाइन, तो ये उनहत्तर है, सेवेंटी फाइव। अब सेलर कंपनी का भी रिजर्व लोगे ना सेलर कंपनी का, तो आप क्या पाओगे? सेलर कंपनी का रिजल्ट तो डेबिट में निकल गया, और डेबिट में निकलने का मतलब है सेलर कंपनी का नेगेटिव रिजर्व हो गया। तो हम क्या करेंगे, यहां से माइनस कर देंगे जो कि हमारा रिजर्व आया। कितने का रिजर्व आया था नेगेटिव? पच्चीस हजार, दैट इज ये हमारा आ जाएगा पच्चीस हजार आएगा, ठीक है। अब एक्सपोर्ट रिजर्व देख लो आप, सेलर कंपनी का क्या है, सेलर कंपनी का एक्सपोर्ट रिजर्व बताइए, बीस, ट्वेंटी थाउजेंड, दैट इज फिफ्टी, और इन्वेस्टमेंट रिजर्व दस हजार, टोटल कर लेंगे। और सरप्लस इसका था और हमारा क्या है सेलर का, सेलर का सरप्लस, तो ये आ गया एक लाख पच्चीस हजार। भाई आपके सामने किताब है और आपको बताने में भी सही लिखा है नहीं लिखा, बताओ मुझे पहले फटाफट। सही है, चलिए इसको स-, हाँ जी कर दिया ना, पचास में से पच्चीस।
क्यों किया? क्योंकि यहाँ पे डेबिट आ गया था ना, लिया है लेकिन क्रेडिट होता तो हम अपने जोड़ देते रिजर्व में जाके। यहाँ पे डेबिट आ गया, इसका मतलब रिजर्व ऊपर आ गया। नॉर्मली हम गुडविल से भी कर सकते थे इसको, एसेट्स में दिखा देते, बट यहाँ पे नेगेटिव डेबिट में रिजर्व आने का मतलब क्या है? नेगेटिव रिजर्व, समझ रहे हो? तो नेगेटिव रिजर्व मतलब हमारे रिजर्व में से क्या कर दिया जाएगा, सब्सट्रैक्ट करके माइनस कर दिया जाएगा, ठीक है। अगर क्रेडिट में आता तो मैं प्लस ही करता इसको। हाँ जी, परचेज में तो हम रिजर्व लेते ही नहीं है। थोड़ा इसको मैं अच्छे से करना चाह रहा हूँ कि सजा दूं ताकि आपको क्लियर रहे। अरे क्या हो गया भाई, चलिए इसको जोड़ देते हैं। बच्चों ने बता भी दिया जोड़ के, मैंने ध्यान ही नहीं दिया। दो लाख दस हजार, इधर देखिए इधर। और सबसे इंपॉर्टेंट ये रहता है, अब जो चीजें ना मैं ओरली कर सकता हूं ना, जैसे लॉन्ग टर्म बोरोइंग मैं ओरली कर सकता हूं तो मैं ओरली कर दूंगा, या नोट बनाना है तो नोट भी बना सकते हो। नोट नंबर थ्री, हालांकि नोट नंबर थ्री मैं जगह बचा रहा हूं एसेट्स के लिए, आप यहां नोट नंबर थ्री लिख लीजिए, लॉन्ग टर्म बोरोइंग। अब डिबेंचर बता दीजिए बायर कंपनी का, और डिबेंचर बता दीजिए जो सेलर का था, बताइए डिबेंचर और सेलर का, तो टोटल सिंपल सी बात है पिचासी, यहां पे आएंगे और पिचासी लिख देंगे। करंट लाइबिलिटी में क्या था अब देखना पड़ेगा सर। सर करंट लाइबिलिटी में दो पॉइंट है, क्रेडिटर और अदर करंट लाइबिलिटी। तो पहला पॉइंट आ जाएगा ट्रेड पेबल, और ए के बाद बी पार्ट आ जाएगा अदर। बता दीजिए, मैं यहीं ऐड कर देता हूं। बायर का 45, सेलर का तो ये हो जाता है अस्सी हजार।
और अदर करंट लाइबिलिटी बायर का और सेलर का ये हो जाता है फोर्टी फाइव। लीजिए सर ये टोटल कर देंगे, समझे। अब PPE property plant and equipment, इसको नोट नंबर चार दे देते हैं। सर क्या क्या था हमारे पास, काफी सारे एसेट्स थे, that is plant and machinery और लैंड एंड बिल्डिंग और क्या था, फर्नीचर, मेरे ख्याल यही है। सर क्या क्या है, एक हो गया land and building, plant and machinery, furniture, बस सबको जोड़ देते हैं। बताइए लैंड एंड बिल्डिंग कितना है बायर का, बायर का दो पचास लैंड एंड बिल्डिंग, और सेलर का, अगर मान लो वो कहता है क्वेश्चन में कि सेलर के लैंड एंड बिल्डिंग की वैल्यूएशन जो है एक साठ हो चुका है, तो क्या हम एक साठ कंसीडर करते हैं? नहीं, हम एक पचास ही लेते हैं। कोई भी वैल्यू आ जाए उसको इग्नोर करके चलना है। प्लांट एंड मशीनरी बताइए कितना है बायर का, हाँ तीन लाख पच्चीस हजार, और बायर का, सेलर का एक सत्तर, ठीक है। फर्नीचर बायर का फिफ्टी सेवन, सेलर का ये फिफ्टी सेवन, फाइव हंड्रेड भी है, और सेलर का इनको ऐड कर लेते हैं। चलिए एक लाख सत्तर हजार, तीन लाख पच्चीस हजार, फोर नाइन्टी फाइव, दो पचास, चार लाख पाँच हजार, पैंतीस हजार, नाइन्टी टू फाइव हंड्रेड, चार लाख पाँच हजार, चार लाख पचानवे हजार, निन्यानवे पच्चीस सौ। देखो मैं टोटल जल्दी जल्दी कर रहा हूं, कहीं मिसमैच हो आप क्रॉस वेरीफाई जरूर कर लीजिएगा। निन्यानवे, समझे। अब इसके बाद इंटेंजिबल एसेट्स है नहीं, इन्वेंट्री मैं यहीं ले लेता हूं। बताइए बायर का इन्वेंट्री क्या है, बायर के बुक्स में इन्वेंट्री स्टॉक एक पच्चीस, और सेलर का स्टॉक कितने हो गए, एक पच्चीस और नाइन्टी फाइव।
दो लाख। ऐसे ही डेटर ले लेते हैं, बायर का डेटर और सेलर का डेटर एक लाख तीन हजार, तो नब्बे हजार वन नाइन्टी थ्री। कैश को टोटल कर दीजिए, बायर का कैश एटी टू फाइव हंड्रेड और सेलर का फिफ्टी टू, तो बयासी पाँच सौ प्लस में फिफ्टी टू, एक लाख चौंतीस पाँच सौ। अब टोटल कर लेते हैं, इसका टोटल बारह चालीस, सोलह लाख साठ हजार। अरे कुछ और रह, रह गया क्या? क्या रह गया? इन्वेस्टमेंट भी था, हाँ इन्वेस्टमेंट रह गया। इन्वेस्टमेंट एक साथ ही लिख देता हूं, एक बीस साहब इन्वेस्टमेंट रह गया। इन्वेस्टमेंट कहाँ आएगा? यहां लिख देते हैं बी नॉन करंट इन्वेस्टमेंट एक लाख बीस हजार, दोनों ऐड करके लिख दिया। आपका आ गया निन्यानवे पच्चीस सौ, एक लाख बीस हजार, वन नाइन्टी थ्री। तो ये भी आ गया सोलह लाख। देखिए दोनों चीजें आपने सीख ली सर, बैलेंस शीट भी सीख लिया और ये भी नेचर ऑफ मर्जर। तो मेरा मानना है कि nature of merger compare to easy है। वैसे इजी तो दोनों ही है, कंपेयर करें तो ये इजी है, लेकिन बच्चों को नेचर ऑफ मर्जर पता नहीं, क्योंकि बाद में करते हैं तो लगता है कि मुश्किल है। बाद में करने का मुश्किल रीजन क्या है, क्योंकि हम इतना सारा amalgamation का कॉन्सेप्ट कर करके लास्ट में आते हैं और लास्ट में कराई गई किसी भी चैप्टर की चीजें बच्चों को याद नहीं रहता और वो मुश्किल बन जाता है। तो सिर्फ ये रीजन है, बाकी उससे आसान है, सारे एसेट्स लाइबिलिटी ऐड करना है और कुछ ज्यादा इसके अंदर है नहीं डिफरेंसेस। तो ये था हमारा नेचर ऑफ मर्जर। अगले पॉइंट पे चले, ये ले लीजिए इमेज जिसको लेना। अगले क्वेश्चन पे चले, आपकी किताब में भी सॉल्यूशन है, बाकी ये पीडीएफ भी डल जाएगी।
चलिए आप सवाल देखिए सर कैसे पता चले, और ये सारे वो क्वेश्चंस हैं जो कि आपके एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं ये सारे। तो अब इस क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा? ठीक है सर एसेट्स लाइबिलिटी है, कहता है A limited acquire B limited को 23 में कर रहा है, कंसिडरेशन ढाई पच्चीस लाख रुपए का बोला तुझे पे कर देंगे, फुल्ली पेड इक्विटी शेयर 10 रुपए का एक। सर यहीं से पता चल गया सामने वाली कंपनी को 25 लाख दिया जा रहा है ना, और सिर्फ इक्विटी दिया जा रहा है, सिर्फ क्या दिया जा रहा है, तो इसी से ही पता चल गया हमें कि मर्जर वाला कॉन्सेप्ट होगा। बाकी जब तक क्वेश्चन में मर्जर वाला ना बोले आपको करना नहीं, आप सिंपल जैसे मर्जी करें वो कर सकते हो। मान लो ये सवाल होता और नीचे नहीं बोला जाता कि आपको amalgamation अज्यूमिंग आपका कहां गया, कहीं बोला इसने ये in the nature of merger, अगर ये लाइन नहीं होता तो एग्जामिनर बोलता है बच्चों तुम्हारे छूट है, आप चाहे नेचर ऑफ मर्जर से करके दिखा दो क्योंकि इसके अंदर 90% से अबव जा रहा है, चाहे आप परचेज कर दो, दोनों ही सही हम मान लेंगे। लेकिन एग्जामिनर ऐसा नहीं करेगा, एग्जामिनर को आंसर कॉपी भी बनाना होता है तो वो हमेशा लिखेगा नेचर ऑफ मर्जर वाले में, और जिसमें परचेज वाला होगा नेचर ऑफ परचेज उसमें शायद ना लिखे हो, ठीक है ना। अगर कुछ नहीं लिखा हो तो मानना nature of purchase, otherwise nature of merger. कहता है pass necessary journal entry in the books of A limited, तो ए तो सर बायर है, बायर की बात कर रहा है। When amalgamation in the nature of merger also prepare balance sheet of A limited. After amalgamating assume the development rebate reserve and workman compensation fund of B limited are acquired by continue books of account. तो सर अगर ये वाली लाइन नहीं कहता ना, ये दो लाइन करके उन्होंने बस पेज खराब किया है, ये अगर ये लाइन नहीं कहता कि अज्यूम करो amalgamation अज्यूम करिए कि डेवलपमेंट रिबेट रिजर्व, तो सर ये वाला डेवलपमेंट रिजर्व एक अटपटा सा नाम है तो जो कि हमारा एक्सपोर्ट रिजर्व था, तो ये तो जाएगा ही जाएगा। दूसरा कहता है कि वर्कमैन कंपनसेशन फंड को भी ना आप कंटिन्यू बुक्स ऑफ अकाउंट में दिखा दो। अगर ये लाइन नहीं भी कहता तो हमें पता है भाई साहब ये हमारा रिजर्व का पार्ट है, तो हम वैसे ही बुक्स ऑफ अकाउंट में लेके चलते हैं। तो ये दो लाइनों का कोई ऐसा तुक बनता नहीं इस सवाल के अंदर, इसने बोल दिया तो हमारी मदद की है बल्कि। अब हमें क्या करना है, परचेज कंसिडरेशन इस सवाल में निकालना है या निकाल के दे रखा है? सर पीसी दे रखा है कितने का, दो करोड़ पचास लाख है। ओहो, अब जब ऐसा सवाल आ जाए ना, जब ऐसा सवाल आ जाए तो आप एक काम कर सकते हैं, तीन जीरो पीछे का कट कर दे, पांच जीरो कट कर दे, वो आपकी मर्जी है, इन लाख और इन करोड़ में कर सकते हैं या इन थाउजेंड्स में कर सकते हैं। तीन जीरो आप हटा दे पीछे का, आसान, आसान हो जाएगा। तो लीजिए तीन जीरो हटा देते हैं तो क्या आ जाएगा, पच्चीस हजार।
परचेज कंसिडरेशन आ गया पच्चीस हजार, और इन ऐसे लिख दीजिए आप, एग्जामिनर समझ जाएगा कि तीन जीरो इसके बाद लगाओगे तो जो बोला हुआ है वही होगा। अब तीन जीरो हर किसी में से अगर हटा देंगे तो बहुत काम आसान हो जाएगा हमारा। आसान कैसे, लिखने में जल्दी थोड़ी सी हो जाएगी हमारे लिए, ठीक है ना। चलिए, जैसे कि ये इतने दे रखे हैं तो ये पच्चीस हजार हो जाएगा, ये पंद्रह हजार हो जाएगा, तीन तीन जीरो कट करते जाएँगे लिखते टाइम पे। बाकी आपकी मर्जी, आप पूरा लेना चाहते हैं तो पूरा करेंगे। तो बताइए ये सवाल आप कर पाएँगे या मैं करके दिखाऊं? हो जाएगा। इसके अंदर जनरल रिजर्व को तो पहले नहीं लेंगे, सबसे लास्ट में लेंगे। इस वाले सवाल में शायद जनरल रिजर्व, इसमें भी डेबिट ही निकल रहा है, तो डेबिट निकल रहा है तो किताब के सॉल्यूशन में वहाँ गुडविल लिख दिया गया है, लेकिन आप जनरल रिजर्व से करना है इसको, समझ रहे हो। आप देख सकते हो किताब में सॉल्यूशन दे रखा होगा, शायद मैंने वहाँ पे गुडविल लिख दिया है, लेकिन आप प्रायोरिटी किसके नाम से कर दोगे, जनरल रिजर्व। चेक करिए क्या है, गुडविल है। आप किससे मैच कर दीजिएगा, जनरल रिजर्व से, और जनरल रिजर्व नेगेटिव पॉजिटिव करके कर देंगे। तो ये क्या हो गया सर, <clears throat> होमवर्क। किसी को डाउट, ये होमवर्क हो जाएगा डन। हाँ हाँ, जो भी आता है, नहीं ये वाला देखोगे ना आप, हम तो नेगेटिव को यहाँ से एडजस्टमेंट करेंगे और यहाँ से भी नहीं होगा तो पी एंड एल से मार देंगे एडजस्टमेंट।